नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवन्त माहरा स्टेट बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्टर नुमबर 3, HCF and LCM, प्रेक्टिस सेट 12 उसमें क्वेशन नुमबर 1 है, Find HCF अब जो भी नुमबर्स दिये जाएंगे, यहाँ पर उनका में HCF Find करना है तो कॉशन स्वाल करने से पहले आप सभी कौन रध है, कि चैनल को सब्स्राइब करें, लाइक शेयर करें और बिल आइकान प्रेस करें, जिससे के आपको आने वाले वीडियो के निटिफिकेशन मिल जाएं अब हमें 25 और 40 का आईएस्ट कॉमन फेक्टर फाइंड करना है तो सबसे पहले हमें इन दो नमबर के प्राइम फेक्टर फाइंड करना है हम दो मेताद से एसियव फाइंड कर सकते हैं मतलब प्राइम फेक्टर एस्ट्र मिल में दो मेताद से है और एक दुसरी मिल जो डिविजियन में अब 25 और 40 25 को देखे 2 से रहेड ने होगा 3 से ने होगा 5 से होगा 5 5 25 फिर 5 को 5 से होगा 5 पाय अब 40 को 2 से रहेड होगा 2 2 4 2 0 0 0, फिर 20 को युनिट प्लेस में 0 हे, तो यहां पे 2 से जाड होगा, 2, 2, 0, 0 फिर 10 को 2 से होगा, 2, 5, 0 और 5, 0, तो अब यह जो factor है जिससे हमने factor लिये है Prime factors, तो यह जो Prime factor लेनी की मेतद है, वो इसके पहले जो वीडियो है उसमें भी हमने practice 11 में लिया है मतलब questions लिया है तो वो भी आप थोड़ा देख सकते हैं जिससे कि आपको जल्दी से इनके prime factors find करने आ जाए अब 25 को हमें factor यहाँ पे लिखना है 25 के 5 into 5 तो यहाँ पे लिखो 5 into 5 यह prime factors हो गए अब 40 के prime factors हमें लिखना है 2 into 2 into 2 into 5 तो 2 into 2 into 2 into 5 अब हमें लिखना है इनका HCF highest common factor अब जो भी prime factors है दोनों में हमें highest common factor लेना है तो जिनके भी पेर यहाँ पे match होते हैं मतलब इदर जो नमबर है वही नमबर इदर हो तो हमें यहाँ पे HCF में लिखना है 5 यहाँ पे है अब यहाँ पे 5 यहाँ पे है तो इन दो 5 के लिए यहाँ पे एक 5 लिखना है अब यहाँ आगे 5 है लेकिन यहाँ पे 5 नहीं है यहाँ पे 2 तो नहीं है तो अब HCF पे दुसरा HCF में दुसरा कोई भी factor यहाँ पे नहीं आएगा अगर 2 या 2 से ज्यादा factor आते हैं तो उनका हमें multiply करके HCF हमें लिखना है तो अब यहां पर जो HCF होगा वो सिर्फ 5 होगा अब question number 2 में 56 और 32 ये दो numbers दिये गए हैं तो 56 के हमें prime factors find करने हैं तो देखे 56 को unit place में 6 है तो 2 से divide होगा 2 2s are 4 5-4, 1 16 2 8-16 फिर 2 से divide करो 2 1 2 2 4 unit place में 8 है तो 2 से unit place में 4 है तो फिर 2 से 2 7-14 अब 7 प्राइम नंबर है जो 7 को 7 से ही divide होगा 7 1 2 7 फिर 32 के prime factors हमें find करने हैं तो 32 को 2 से divide होगा 2 1 2 2 6 जा 12 फिर 16 unit place में 6 है तो 2 2 8 जा 16 फिर 2 से divide होगा 2 4 जा 8 फिर 2 से divide होगा 2 2 जा 4 और 2 1 जा 2 अब इनके हमें prime factors यहां पर लिखना है 56 is equal to 2 into 2 into 2 2 3 times है और 7 है फिर 32 के prime factors 1 2 3 4 5 5 times हमें 2 लिखना है तो यहां पर हमने लिखा है अब आएगा HCF अब HCF के लिए हमें दोनों number में जो common है जो भी common prime numbers है prime factors है उनको हमें यहां पर लेना है 2 के बदले में एक लेना है अब 2 यहां पर भी 2 है तो इन दो उसके बदले में यहां पर एक 2 लेना है फिर multiplied by फिर यहां और एक 2 है यहां पर और एक 2 है तो जब भी pair match होगी उनके बदले में हमें यहाँ पर 2 लेना है अब इनके बदले में ले लिया तो फिर अब इनको चोड़ देना है next pair देखने हैं तो next में 2 और 2 यहाँ पर आ गया है 2 तो यहाँ पर लिखो 2 अब इसके बाद 7 आता है यहाँ पर यहाँ पर 7 नहीं है यहाँ पर 2 2 है लेकिन यहाँ पर 2 2 है नहीं तो HCF में अब जितने भी factor आ गए उनका हमें multiply करना है तो 2 इंटो 2, 4, 4 इंटो 2 यहाँ पर लिखना है 8 तो 8 is the HCF of 56 and 32 अब दूसरी एक method है जिससे हमें HCF find करने आएगा यहाँ पर 56, 32 अब यह method क्या है दीखिए इन दोनों के common factor हमें एक ही साथ मतलब long division यहाँ वर्टिकल method इससे हम कह सकते हैं तो वर्टिकल method से इसे HCF find करना है तो अब क्या करना है 56, 32 लिखना है फिर यहाँ पर एक line और यहाँ पर एक line लगाने है अब 56 और 32 दोनो नमबर को जिस नमबर से divide होता है उस नमबर से हमें divide करना है तो अब देखिए यहाँ पर 6, यहाँ पर 2 तो इन दोनों को 2 से divide होगा तो 2 से divide करने के बाद 2, 2 जा 4 5 माइनिस 4, 1 2, 8 जा 16 अब 2 से इसी divide करो 2, 16 जा 32 फिर और दोनों को जब तक divide होता है तब तक हमें divide करना है तो 28 और 16 को 2 से divide होता है 2 जा 2, 2, 4 जा 8 2, 8 जा 16 फिर और दोनों को यहाँ पर 4 है यहाँ पर 8 है तो 2 से divide होगा 2, 7 जा 14 और 2, 4 जा 8 अब यहां पे आगाए 7-4, तो 7 प्राइम नंबर है, 4 को 2 सी दिवैड होता है, 4 से होता है, लेकिन 7 को नहीं होता, तो दोनों को भी same किसी नंबर से दिवैड यहां पे नहीं होगा, हमें तब तक डिवैड करना है, जब तक सभी को यहां पे यहां पे दिवैड हो, तो अब नहीं होता है तो यहाँ पर हमें stop करना है अब जो left side में जितने भी numbers आये हैं उनका हमें multiplication करने के बाद हमें HCF मिलेगा तो 2 into 2 into 2 3 times multiply करो 2 into 2 4 4 into 2 8 8 होगा इन दो numbers का HCF तो 3rd question है 40, 60 और 75 तो 3 नमबर को हमने यहाँ पर लिखा है vertical method से इसे हम solve करेंगे अब 40, 60 और 75 3 number है तो हमें 3ों को जिस number से divide होगा वो number हमें point करना है तो 40 को देखे 2 से divide होता है तो 2 से इन दोनों को औरता है क्या वो check करना है अब यहाँ पर 0 है तो इसे 2 से होगा लेकिन unit plus में 5 है तो 75 को 2 से divide नहीं होगा तो हमें यहाँ पर 2 से divide नहीं करना है फिर उसके बाद जो prime number आता है वो check करना है 3 अब 4 plus 0, digit के addition सब digits के addition करनी है 4 plus 0, 4 4 को 3 से divide होता है क्या check करना है? नहीं होता तो इस number को भी 3 से divide नहीं होगा तो पहला ही जो number है उसे 3 से divide नहीं हो रहा है तो आगे check करने की जरुरत नहीं है 3 से नहीं करना है 5 से object करना है तो unit plus में 0, 0, 5 तो इन तीनों numbers को हमें 5 से divide करना है 5 से divide होता है 5, 8 is a 40 5, 1 is a 5 6 minus 5, 1 यहाँ पर 10 5, 2 is a 10 5, 1 is a 5 7 minus 5, 2 रहेगा 25 5, 5 is a 25 5, अब इसके बाद 8, 12 और 15 अब देखिए, 8 को 2 से divide होता है, 4 से होता है और 8 से होता है, तो 2 से 12 को होगा लेकिन 15 को नहीं होता, आप 4 तो prime number है नहीं, 8 भी prime number नहीं है, तो 8 को only 2 से, जो prime number है उससे divide होता है, लेकिन इन दोनों को मतलब इस number को नहीं होता तो अब तीनों को divide होने वाला कोई number है नहीं 1 चोड़ कर तो अब यहाँ पे हमें stop करना है division और hcf जो लिखना है यहाँ पे एक ही number आ गया तो इनका hcf लिखना है 5 अब इनके prime factors find करके भी हम यह solve कर सकते हैं तो इनके हम prime factors find करेंगे 40, 60 और 70 के तो 40 के prime factors देखे 2 से divide होगा तो 2, 2 जा 0, फिर 2 से divide करने के बाद 10, 2 से divide करने के बाद 5, 5 जा 5 अब 60 के factors देखे 2 से divide करने के बाद 230, 2 से divide करो 15, 3 से divide होगा 15 को 3, 5, 15, 5 जा 5 75 को 2 से नहीं होता 3 से होगा divide 7 प्लस 5, 12 3, तो 3, 2 जा 6 3, 5, 15 25 को 5, 5, 5, 5, 25 5, अब इनके जो prime factors हैं वो हमें यहापे लिखना है 40 is equal to 2 into 2 into 2 2 into 2 into 5 अब 60 के factors 2 into 2 into 3 2 into 2 into 3 2 into 5 और 75 के लिखना है 75 is equal to 3 into 5 into 5 अब इसके बाद इनका हमें लिखना है HCF highest common factor में तीनों में अब तीन जब नंबर होंगे तब हमें यहापे तीनों में common जो नंबर है वो डूनना है और उन तीनों के बदले तीनों का एक ग्रूप के बदले यहापे एक नंबर को लिखना है अब 2, 2 यहापे 2 नहीं है 2, 2 तो 2 अब गया है यहाँ से नहीं लेना है तो 5, 5, 5 तीनों में 5 है तो इन तीनों 5 के बदले में यहापे हमें एक 5 लिखना है जो इनका HCF होगा अब कोई नंबर तीनों में common है नहीं तो कोई भी यहापे ट्रेक्टर जो है वो नहीं आएगा तो HCF होगा 5 तो तैंकी दोस्तों इस वीडियो में हम इतना ही लेंगे आगे के जो questions हैं वो आगे के वीडियो में solve करेंगे